नमस्कार दोस्तों, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2Day Tech। दोस्तों, आप में से बहुत से कंप्यूटर यूजर्स Linux को सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं और साथ ही यूज भी करना चाहते हैं। और अगर आप IT field में जाना चाहते हैं और ज्यादा सीखना चाहते हैं तो आपको Linux को सीखने की चाहत सही भी है। ज्यादातर IT field like networking, server administration, programming and development, DevOps और साइबर सिक्योरिटी जैसे फील्ड में काम करने के लिए आपको Linux पर काम करना जितना ज्यादा आता होगा उतना ज्यादा आपके लिए बेनिफिट होगा। और अगर आप IT field में नहीं भी जाना चाहते या ऐसा कोई प्लान आपका नहीं है, तब भी Linux की नॉलेज होना आपके पर्सनल बेनिफिट के लिए भी अच्छा है। खैर, बेनिफिट की बात मैं आपसे एक अलग वीडियो में करूंगा। आज का ये स्पेशल वीडियो मेरी एक स्पेशल रिसर्च पर आधारित है, क्योंकि ये वीडियो आपके क्वेश्चन को सॉल्व कर देगा, और वो ये कि यार मैं Linux कैसे सीखूं। और Linux को सीखने के लिए कुछ बहुत ही अच्छी और खास यूजर फ्रेंडली वेबसाइट मैं आपके साथ शेयर करूंगा, जिन्हें आप लर्निंग पर्पस के लिए एकदम फ्री में आज से और अभी से ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए फिर देर किस बात की है, सीधा शुरू करते हैं। सबसे पहली वेबसाइट है Linux journey dot com. Linux journey Linux सीखने वाली वेबसाइट में सबसे टॉप पर है। इसका वेल ऑर्गेनाइज्ड लेसन स्ट्रक्चर आपकी Linux सीखने की मुश्किलों को आसान कर देता है। कमांड लाइन से लेकर नेटवर्किंग तक सब कुछ इस वेबसाइट के टॉपिक्स में कवर किया गया है। हर लेसन को कैटेगराइज किया गया है अलग-अलग सेक्शंस में, जिससे अगर आप आज कुछ सीखते सीखते थक गए हैं तो जो बाकी का टॉपिक है वो आप कल कंटिन्यू कर सकते हैं। थोड़ा सा दिक्कत उन यूजर्स को जरूर हो सकती है जिन्हें पढ़ने की कम, देखने की इच्छा ज्यादा होती है, क्योंकि ज्यादातर लेसन्स टेक्स्ट बेस्ड हैं। यहाँ पर जहां पर जरूरत है वहां पर आपको कोड स्निपेट्स दिए हुए हैं। तो विजुअल मटेरियल यहाँ पर इस वेबसाइट पर कम है, लेकिन सीखने के लिए बहुत कुछ है और ये बात पक्की है कि आप इस वेबसाइट से बहुत कुछ सीख सकते हैं Linux के बारे में। अगली वेबसाइट है over the wire dot O R G. इस वेबसाइट का Linux को सिखाने का तरीका एकदम अलग है। यहाँ Linux लर्निंग को अलग-अलग चैलेंजेस में कंपाइल किया गया है। चैलेंजेस को सॉल्व करते करते ही आप Linux सीख जाएंगे। कंप्यूटर सिक्योरिटी में अगर आपको इंटरेस्ट है तो यहाँ आपके लिए काफी अच्छे अच्छे चैलेंजेस हैं। बाकी बेसिक्स ऑफ Linux सीखने के लिए आपके लिए यहाँ अलग से सेक्शंस बनाए गए हैं जहां से आप बेसिक्स सीख सकते हैं। जितने भी चैलेंजेस इस वेबसाइट पे है उन्हें वार गेम्स का नाम दिया गया है। हर वार गेम में एक डिफरेंट एस्पेक्ट है सिक्योरिटी का सॉल्व करने के लिए। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैं बात करूं, वेबसाइट पर पहला वार गेम है बैंडिट, तो इसके बारे में पढ़ के आप यहां पर लेवल जीरो से शुरू कर सकते हैं और फिर लेवल जीरो को सॉल्व करते हुए आप आगे के लेवल पर आएंगे और आगे के लेवल पर बढ़ते रहेंगे और आप, आप एक वार गेम को पार कर लेंगे। इस तरीके से ही आप लेवल क्रॉस करते करते, इस तरीके से ही आप लेवल क्रॉस करते करते Linux सीख जाएंगे। अगली वेबसाइट की हम बात करते हैं और वो वेबसाइट है Linux survival dot com.
बिगनर्स के लिए काफी अच्छी वेबसाइट है। सभी Linux टॉपिक्स को और कमांड्स को यहाँ पे अलग-अलग मॉड्यूल्स में अरेंज किया गया है। टोटल चार मॉड्यूल है इस वेबसाइट पे और हर मॉड्यूल में अलग-अलग टॉपिक हैं। जैसे अगर हम फर्स्ट मॉड्यूल की बात करें तो इसमें फाइल और डायरेक्टरी मैनिपुलेशन के बारे में बताया गया है, कैसे टास्क परफॉर्म करते हैं, कैसे कमांड्स यूज करते हैं। काफी आसान तरीके से यहाँ पर इस वेबसाइट पर आप Linux को सीख सकते हैं। आपने कई कोचिंग्स में भी देखा होगा, कोर्स को अलग-अलग मॉड्यूल्स में डिवाइड कर दिया जाता है। इसी तरीके से यहाँ पे Linux को अलग-अलग मॉड्यूल में डिवाइड किया गया है। साथ ही इसमें क्विज की भी फैसिलिटी है। एक मॉड्यूल कंप्लीट होने पे एक क्विज आपके सामने आ जाएगा, जिससे कि आपने जो सीखा है उसको क्विज के माध्यम से आप टेस्ट कर सकते हैं कि आपकी लर्निंग कितनी रही है। इन वेबसाइट की हेल्प से आप फ्री में Linux सीख सकते हैं। थोड़ा सा टाइम आपको देना पड़ेगा, थोड़ा सा समझना पड़ेगा, आप आसानी से Linux सीख सकते हैं। जस्ट आपके सिस्टम में एक Linux ऑलरेडी इंस्टॉल होना चाहिए, चाहे तो आप उसको dual boot में इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर वर्चुअल बॉक्स में, या फिर आप Windows subsystem for Linux की हेल्प से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जिनके तरीके मैंने आपको बताए हुए हैं। Linux अगर आपके सिस्टम में नहीं है तो यूज कीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मैंने आपके लिए सभी वीडियो बना रखी। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिए, और मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहें Buzz2Day Tech। धन्यवाद, जय हिंद।